नमस्कार दोस्तों, आज का ये जो अपडेट है इसमें STAFF NURSE की पोस्ट के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। जैसा कि आप सभी लोग को यहाँ पे मालूम है, मध्य प्रदेश शासन में स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत ग्रुप फाइव का एग्जाम यहाँ पे होने वाला है। इसमें STAFF NURSE की वैकेंसी भी रहेंगी। तो जो क्वेश्चंस आज मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करूँगा महत्वपूर्ण यहाँ पे रहने वाले हैं, इनके आने की काफ़ी ज़्यादा उम्मीद यहाँ पे रहेगी। तो बिल्कुल यहाँ पर समय व्यर्थ नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ जाते हैं अपने पहले सवाल की ओर। तो दोस्तों देखिए, पहला प्रश्न आप सभी लोगों से यहाँ पूछा आ रहा है, the apex of the heart is formed mostly by the. तो दोस्तों देखिए, हार्ट का जो एपेक्स जो रहता है मोस्टली किसको द्वारा ये बनता है, फॉर्म यहाँ पे होता है। तो दोस्तों देखिए, चार ऑप्शन आपको यहाँ पे दिए जा रहे हैं, left ventricle, right atrium, left atrium और देखिए सेंट्रल वेंट्रिकल। तो दोस्तों देखिए, हार्ट का जो एपेक्स रहता है मोस्टली लेफ्ट वेंट्रिकल की मदद से यहाँ पे बनता है। ऑप्शन नंबर वन जो है इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने दूसरे प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए, अगला सवाल आप सभी लोगों से पूछे आ रहा है, what is the synonym of clotting factor. तो दोस्तों देखिए, क्लॉटिंग फैक्टर को किस और नाम से यहाँ पे बुलाया जाता है। तो दोस्तों देखिए, आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ, प्रोथ्रोम्बिन इसको यहाँ पे बोलते हैं। और देखिए दूसरा जो नाम है प्रोथ्रोम्बिन यहाँ पे रहेगा, क्लॉटिंग फैक्टर इसको यहाँ पे बोला जाता है। ऑप्शन नंबर फोर इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों से पूछते हैं, how many cervical nerves are there in the spinal cord. तो दोस्तों देखिए, स्पाइनल कॉर्ड में कितनी स्पाइनल नर्व्स यहाँ पे पाई जाती हैं। तो आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ, कुल मिला के यहाँ पे आठ सर्वाइकल नर्व्स यहाँ पे रहती हैं जो कि स्पाइनल कॉर्ड में यहाँ पे पाई जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। इस सवाल के आंसर को आप लोग यहाँ पे याद रखें, महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे रिपीट यहाँ पे हो सकता है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न है, पूछते हैं rod shaped bacteria are called. जो भी देखिए दोस्तों यहाँ पे जो बैक्टीरिया रॉड शेप्ड में यहाँ पे होते हैं तो इनको देखिए क्या बोला जाता है, बेसिलस इनको यहाँ पे बोला जाता है। जो भी बैक्टीरिया रॉड यहाँ पे आकार के होते हैं तो इनको यहाँ पे बेसिलस यहाँ पे बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। इस सवाल के आंसर को आप लोग यहाँ पे याद रखें, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए, अगला प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण और कॉमन सा भी प्रश्न है, बार बार ये परीक्षाओं में आपसे यहाँ पे पूछा जाता है या फिर देखिए कन्वर्ट करने के लिए भी यहाँ पे पूछा जाता है। देखिए पूछा रहा है temperature of 98.7 degree Fahrenheit is approximately equal to dash degree Celsius. तो कहने वाली बात है 98.7 जो डिग्री फ़ारेनहाइट जो यहाँ पे टेम्परेचर है, डिग्री सेल्सियस में यहाँ पे कितना यहाँ पे कहला जाएगा। तो आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ 37.06 जो है यहाँ पे डिग्री सेल्सियस यहाँ पे रहता है और सही इसका यहाँ पे विकल्प है और ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे सही ऑप्शन यहाँ पे रहने वाला है। आप लोग उसको यहाँ पे याद रखें, 98.7 डिग्री फ़ारेनहाइट जो है यहाँ पे 37.06 डिग्री सेल्सियस इसकी इक्वल यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर।
दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, फॉर्मूला आपसे हमें पूछा जा रहा है, formula to calculate BMI is body mass index को देखिए इसका आपको यहाँ पे फॉर्मूला बताना है। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है, बॉडी मास इंडेक्स को एक्सप्रेस जब हम लोग यहाँ पे करते हैं weight in kilogram divided by square of the height in metres. तो बिल्कुल समझ चुके होंगे बॉडी मास इंडेक्स जो यहाँ पे रहता है, बीएमआई जिसको यहाँ पे हम लोग यहाँ पे बोलते हैं, बीएमआई जो यहाँ पे देखिए इक्वल रहता है मास अपॉन एच स्क्वायर। तो दोस्तों देखिए मास और डिवाइडेड बाई हाइट का स्क्वायर, और जो भी यहाँ पे देखिए मास जो यहाँ पे रहता है किलोग्राम में यहाँ पे रहता है, और यहाँ पे ये इसका यहाँ पे राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। ऑप्शन नंबर वन इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, dash enema is also called antispasmodic enema. तो देखिए आप सभी लोग को बताना है एंटी स्पास्मोडिक जो है एनिमा होता है इसको एक और नाम से यहाँ पे बोला जाता है, और देखिए उसका यहाँ पे नाम क्या है, कैरीमिनाटिव इनको यहाँ पे बोलते हैं। कैरीमिनाटिव जो एनिमा है इनको यहाँ पे एंटी स्पास्मोडिक एनिमा भी यहाँ पे कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। इस टर्म को आप लोग यहाँ पे याद रखें, ये सवाल भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, हीमोग्लोबिन is combination of. तो दोस्तों देखिए हीमोग्लोबिन जो होता है किसका कॉम्बिनेशन होता है? तो दोस्तों देखिए हीमोग्लोबिन जो है प्रोटीन और आयरन का यहाँ पे कॉम्बिनेशन होता है, ये मिश्रण होता है प्रोटीन और आयरन का। और ऑप्शन नंबर डी जो है इसका यहाँ पे सही आंसर यहाँ पे रहने वाला है, सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछते हैं the life span of red blood cells is called. तो देखिए आरबीसी का आपको यहाँ पे लाइफ स्पैन बताना है, और देखिए डेज में यहाँ पे होता है। और देखिए आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ आरबीसी का जो यहाँ पे लाइफ स्पैन है 120 दिन यहाँ पे रहता है, 120 डे इसका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे रहेगा। ऑप्शन नंबर ए सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न पूछते हैं, the disease caused in adults because of deficiency of vitamin D. दोस्तों देखिए वो डिसीज़ जो कि देखिए एडल्ट में यहाँ पे पाई जाती है किसके कारण से, विटामिन डी की कमी से। और देखिए विटामिन डी की कमी से कौन से डिसीज़ यहाँ पे होती है, ऑस्टोमेलेशिया इसको यहाँ पे कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। आंसर देखिए डी यहाँ पे लिखा हुआ है। और विटामिन डी की कमी से यहाँ पे देखिए एडल्ट्स में ऑस्टोमेलेशिया की यहाँ पे डिसीज यहाँ पे हो जाती है। और सही जो विकल्प है विकल्प नंबर यहाँ पे डी यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न है, पूछा जा रहा है the causative organism for tapeworm infection. तो टेप वॉर्म इन्फेक्शन के लिए कौन सा ऑर्गेनिज्म यहाँ पे देखिए रिस्पॉन्सिबल है, कॉजेटिव है, जो कि यहाँ पे देखिए कारण बनता है टेप वॉर्म इन्फेक्शन का। दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है टीनिया सोलियम इसको यहाँ पे बोलते हैं। और इस टर्म को आप लोग यहाँ पे याद रखें, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये सवाल यहाँ पे रिपीट भी यहाँ पे हो सकता है। और ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर।
अगला प्रश्न है, पूछते हैं the immediate action to control severe bleeding. तो सीवियर ब्लीडिंग को कंट्रोल करने के लिए तत्काल जो देखिए प्रभाव है, तत्काल जो एक्शन आप सभी लोग को यहाँ पे लेना है वो यहाँ पे देखिए क्या रहेगा। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है apply direct pressure using hand और क्लॉथ। दोस्तों देखिए डायरेक्ट प्रेशर यहाँ पे देंगे और देखिए हाथों की मदद से या फिर देखिए कपड़े की मदद से। तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अगला प्रश्न पूछा जा रहा है vitamin that functions like a steroid hormone. तो दोस्तों देखिए ऐसा विटामिन जो कि देखिए फंक्शन काम करता है एक तरीके के स्टेरॉयड हार्मोन की तरह। तो दोस्तों देखिए विटामिन डी इसका यहाँ पे राइट आंसर है और विटामिन जो यहाँ पे डी रहता है तो देखिए स्टेरॉइड हार्मोन की तरह यहाँ पे फंक्शन करता है। और देखिए जो इसका यहाँ पे सही विकल्प है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे रहेगा। बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। अगला सवाल देखिए पूछा जा रहा है the mineral that regulate muscle contraction and nerve transmission. तो देखिए उस मिनरल का नाम आपको यहाँ पे बताना है जो कि देखिए रेगुलेट करता है मसल के कॉन्ट्रैक्शन को और देखिए नर्व के ट्रांसमिशन को। तो दोस्तों देखिए उस मिनरल का नाम है मैग्नीशियम। तो मैग्नीशियम यहाँ पे देखिए एक ऐसा मिनरल है जो कि देखिए मसल के कॉन्ट्रैक्शन को और नर्व के ट्रांसमिशन को यहाँ पे कंट्रोल यहाँ पे करता है, रेगुलेट यहाँ पे करता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है, सही उत्तर यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों देखिए अंतिम प्रश्न जो मैंने यहाँ पे कवर किया है इस सेशन में, और देखिए पूछा जा रहा है the length of the duodenum is. तो दोस्तों देखिए ड्यूडेनम की आपको यहाँ पे लेंथ बतानी है, कितनी लेंथ यहाँ पे होती है सेंटीमीटर में आपको इसका यहाँ पे आंसर देना है। तो 25 सेंटीमीटर की यहाँ पे लेंथ रहती है, 25 सेंटीमीटर जो है लेंथ ऑफ the duodenum यहाँ पे होती है। तो दोस्तों देखिए ये करीब करीब 14 से 15 सवाल मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किए हैं STAFF NURSE की पोस्ट के लिए। उम्मीद करता हूँ सेशन आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा और कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे वीडियो से जरूर मिली होगी। कुछ ना कुछ जानकारी अगर आपको यहाँ पर वीडियो से मिली है तो लाइक करें, लाइक जरूर करें और इस वीडियो को यहाँ पे लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग हमसे यहाँ पे पूछ सकते हैं। और दोस्तों देखिए ये सेशन आपको यहाँ पे पसंद आया या फिर नहीं आया और आगे के क्वेश्चंस की सेट्स की इन्फॉर्मेशन चाहते हैं या फिर नहीं चाहते हैं तो ये जानकारी आप लोग फीडबैक के तौर पे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। Thank you का मैसेज भी आप लोग यहाँ पे कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है जब आपका ये रिस्पॉन्स आता है। और दोस्तों देखिए आगे के क्वेश्चंस की सेट्स की इन्फॉर्मेशन मैं आगे आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराने वाला हूँ। इसके लिए क्या करना होगा, अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों देखिए आपको बताना चाहता हूँ, इससे पहले वीडियो भी ऑलरेडी मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा चुका हूँ। करीब करीब देखिए 8 से 9 वीडियो के सेट ऑलरेडी मैं आपको यहाँ पे दे चुका हूँ STAFF NURSE की पोस्ट के लिए। अगर आप लोग यहाँ पे एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप लोग एक एक करके सारे वीडियोस देख लें। तो इसकी जानकारी इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा दी है, आप लोग सारी वीडियोज़ जाके देख लें। और काफ़ी सवाल जो है आपके आपकी परीक्षा में रिपीट होंगे और आपको यहाँ पे काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। सब्सक्राइब करके रख लेना, आगे की जो भी इन्फॉर्मेशन आने वाली है अब आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें और स्टाफ नर्सेज के आगे के क्वेश्चंस के सेट्स की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे पाते रहते मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.